हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू वाचर प्लैनेट आज हमें एक्स्प्लेइन करने वाले हैं मिस्ट्री डिरामा मूवी को जिसका नाम है लॉस्ट गर्ल एंड लब होटल्स जिसे डारेट किया है बिलियम ओलसन ने और बात करें इसकी IMDb रेटिंग के बारे में जो है 4.6 आउट चलो ये सीन यहीं पर कट हो जाता है फिर कुछ दिन पहले का फ्लेश बैक हमें दिखाया जाता है मारगेट हमसे कहती है कभी कभी मुझे लगता है किसी भी स्टोरी की हैपइ एंडिंग नहीं होती, चीजें बहुत मैसी होती है और वह सेंस नहीं बना पाती, मारगेट एक attendant के school में पढ़ाती है वो ये job जापान में करती है और बहां की लड़कियों को चीजें सही से pronounce करना सिखाती है वो कल रात बहुत ही जादर drunk हो गई थी और hangover होनी की बज़े से उनी कपड़ों में job पर आ जाती है उसकी एक student है जो उसे as our teacher बहुत पसंद करती है वो student उसे कहती है तुमारा outfit बहुत ही अच्छा है कल रात Margaret जिन कपड़ों में बाहर गई थी वही कपड़े पहन कर वो आई हुई थी इसका मतलब होता है वो रात पर अपने घर ही नहीं गई फिर वो एक toilet में जाकर अपना outfit चेंज करती है यहां की boss नहीं ये सब notice किया वो Margaret से पूछती है क्या तुम ठीक हो Margaret कहती है हाँ मैं ठीक हो Margaret एक छोटे से studio apartment में अकेली रहती है इसके बाद हम देखते है Margaret अपने friend के साथ एक बार में hangout कर रही थी उसके एक friend का नाम Liam होता है और दूसरे का आइनेस पोस राद भी बार में drunk होकर उन दोनों से कह रही थी actual में drunk होना कैसा होता है यानि की इतना drunk कि आप चल फिर भी ना पाओ इसके बाद toilet जाते time को एक आदमी से टकराती है और उस आदमी के साथ intimate हो जाती है बाद में ये फिर से अपने friend को join करती है और drunk हो जाती है इसके बाद हम देखते हैं Margaret और Liam जब अकेले होते हैं तब Liam पूचता है तुम कभी मुझे date क्यों नहीं करती वो उसके पास आ गया था Margaret कहती है मैं तुमें as a brother देखती हूँ इसके बाद बाहर जाते हुए उसने एक बंदे को notice किया जिसका नाम यकूजा होता है Margaret कहती है उसने अपनी life में देखा हुआ यकूजा सबसे beautiful आदमी है यकूजा भी उसे notice करता है signal खतम होते ही ये दोनों अपने अपने रास्ते चले जाते हैं बहुत रात हो चुकी थी उसके friend घर पर चले गए थे लेकिन वो घर पर नहीं गई इसके बाद वो फिर से ड्रंक होने लग गई इस बार में वो एक और आदमी से मिलती है दोनों ने एक दूसरे को देखकर smile किया और फिर वो आदमी directly उसे एक hotel लेकर आया और ये दोनों intimate हो जाते है intimate होते time Margaret कहती है मुझे hurt करो उसका मतलब होता है हाथ पैरों में पट्टियां बादना ये सब वो अपने साथ करवाना चाहती थी उसे ये सब करवाना अच्छा लगता है वो आदमी उसे hurt नहीं करना चाहता था इसलिए वो उसे ऐसे ही छोड़कर चला जाता है Margaret आज रात भी घर नहीं गई थी तो ऐसे ही अगले दिन भी जॉब पर आई वो पूरी तरीके से hangover थी और ठीक तरह से चल भी नहीं पा रही थी उसकी बॉस उसे देखती है और कहती है आज तुम्हारी तभी ठीक नहीं है ऐसा करो तुम घर चली जाओ Margaret फिर वाश्रूम जाती है तभी उसकी बॉस उसके पास आकर कहती है तुम्हें पता है मैंने तुम्हें जॉब पर क्यों रखा है Margaret को नहीं पता था तब वो उसे समझाती है जब मैं यंग थी तो तुम्हारी तरह हुआ करती थी Margaret को ये बिलीब नहीं होता क्योंकि उसकी बहुत-बहुत सुल्जी भी लगती है उसकी बहुत सुछ से कहती है मेरा हस्बेर नहीं है मेरे कोई बच्चे नहीं है सब लोगों को पता है मैं बहुत ही सैड हूँ मैंने अपनी लाइफ में कितनी भी मिस्टेक की हूँ फिर भी मैं इन लड़कियों को कुछ सिखा सकती हूँ वो Margaret को सही करने के लिए इंस्पाइर कर रही थी इसके बाद हम देखते हैं Margaret एक बुक इस्टोर में आई और यहाँ पर वो एक पेंटर की बुक देख रही थी उस पेंटर ने इसमें सारी न्यूट पेंटिंग्स बनाई हुई थी अचानक से उसे यहाँ पर यकूजा मिलता है वो उससे पूचता है क्या तुम्हें आर्टिस्ट पसंद है वो कहती है हाँ यकूजा कहता है मुझे भी इसके बाद हम डारेक्ली इन दोनों को एक होटल में देखते हैं Margaret जैसा चाहती थी उसके हाथ बगेरा बांद कर इंटिमेट होना यकूजा उसी तरह से उसके साथ इंटिमेट होता है वो उसे कहता है प्लीज ऐसा मत समझना कि मैं बहुत ही गलत आदमी हूँ वो कहती है नहीं मैं नहीं समझूंगी अगले दिन वो अपने जॉब पर आती है तब उसकी बॉस कहती है क्या तुम्हें ये सारी चीज़ें सही लगती है मार्गेरेट कहती है एक्चूल में मुझे ये जॉब करना अच्छा लगता है उसे फ्लाइट अटेंडेंट स्टूडेंट को सारी चीज़ें एक्ट करके बताना अच्छा लगता है उसे अपने अलाबा और किसी का भी रोल प्ले करना अच्छा लगता है उसका जॉब खतम होने के बाद नीचे याकूजा उसका बेट कर रहा था वो कहता है जादा बरी मत करो हम सिर्फ डिनर के लिए जा रहे हैं फिर वो उसे एक रीजनल रेस्टोरेंट में लेकर गया जहां उन्हें अपने सूज निकाल कर अंदर बैठना होता है जब मार्गरेट ने अपने सूज निकाले तो उसके सौक्स फटे हुए थे मार्गरेट को अनकमफटेवल ना लगे तो इसलिए यकुजा उसे एक अलग रेस्टोरेंट में लेकर आता है वो उससे पूछता है तुम जापान में क्यों हो तब वो कहती है मुझे अकेला रहना था मैं बैसे लोगों से दूर रहना नहीं चाहती ती अपनी कंट्री से दूर रहना चाहती थी वो बाते कर रहे थे तबी पीछे से एक आदमी ड्रंक होकर आया और मार्गरेट से टकरा गया वो उस बज़े से थोड़ा अनकमफटेवल हो गई और वाश्रूम जाकर आई वो जब बापस आई तो देखती है शोर शराबा करने वाले लोग बहां से चले गए थे एक्चुल में यकुजा एक गैंगिस्टर है तो उसने ही इन सारे लोगों को बाहर निकाला था वो मार्गरेट से कहता है कभी कभी लोग तुमें डिस्टप करते हैं तो इस बज़े से तुमें उन लोगों से दूर रहना पड़ता है फिर ये होटल में जाकर इंटीमेट हो जाते हैं इंटीमेट होने के बाद मार्गरेट यकुजा से पूचती है तुमें मुझमें पसंद क्या है यकुजा कहता है तुम बहुत स्पैसल हो तुम जल्दी खुश नहीं होती मुझे ये एक चैलेंज की तरह लगता है इसके बाद यकुजा पूँचता है तुम्हें मुझे में क्या अच्छा लगता है वो कहती है मुझे भी सेम लगता है तुम्हें एक चैलेंज की तरह हो और मुझे चैलेंज पसंद है फिर यकुजा उससे कहता है उसकी शादी होने वाली है जिसे सुनकर मार्गरेट सैट हो गई थी इसके बाद वो यहां से चली गई अगले सीन में मार्गरेट और उसकी फ्रेंड हंग आउट कर रहे थे मार्गरेट कहती है मुझे लगता है मैं पागल हो रही हूँ उसकी फ्रेंड कहती है क्या ये यकुजा की बज़े से है प्यार और पागलपन में ज़्यादा डिफ्रेंस नहीं होता मार्गरेट कहती है उसकी शादी होने वाली है उसकी फ्रेंड को भी सुनकर बुरा लगता है वो कहती है लाइफ एक राइड है इसका सिर्फ तुम मज़ा लो मार्गेट को अच्छा फील करने के लिए उसे एक बार में लेकर गई मार्गेट को अपनी जौब पर लड़कियों को सिखाना और उनके सामने एक्ट करने में मज़ा आने लग गया था यकूजा और ये जब फर्स टाइम मिले थे जो बुक वो पढ़ रही थी यही बुक यकूजा उसे गिफ्ट करता है मार्गेट को ये देखकर अच्छा लगता है उसी बुक पर एक होटल का कार्ड होता है जहां पर जाकर वो उसे के साथ इंटिमेट हो जाती है मार्गेट को यकूजा एक गैंगिस्टर है ये बहुत इंट्रेस्टिंग लगता है वो कहती है क्या तुमें कभी कोई फिंगर कार्ड कर गिफ्ट करता है येकूजा कहता है अगर कोई गलती करता है तो as a punishment उसे वो याद रहे तब हम उसकी फिंगर कार्ड कर उसे गिफ्ट करते है इसके बारे में येकूजा ज़ादा बात नहीं करना चाहता था वो मारगेट से पूछता है तुमारी फैमिली कहा है मारगेट की मदर और फादर की डैथ हो चुकी है उसका एक ब्रदर है जिसे अपने दिमाग में आवाजे सुनाई देती है जो उसके पास रहे ऐसा उसके साथ कोई नहीं है वो यकूजा से पूछती है क्या तुम अपनी बाइट से प्यार करते हो यकूजा कहता है वो एक responsibility है आप life में कभी भी अकेला नहीं रह सकते लोग community इन सब चीजों की जरूरत पड़ती है इसलिए उसने ये शादी की है इसके बाद ये दोनों फिर से intimate हो जाते है यकूजा उससे पूछता है तुम्हें intimate होते टाइम इस तरह के game खेलना क्यों अच्छा लगता है वो कहती है यही चीज़े हैं जो मुझे excite करती है अगले सीन में मार्गेट अपने friend के साथ hangout कर रही थी उसके friend Liam की girlfriend बहाँ पर आती है इन दोनों की जोड़ी बहुत ही cute थी मार्गेट इन्हें देखकर मजाग करने लगती है अगले दिन जब वो काम पर आ रही थी तब उसे बाहर यकूजा मिलता है वो उससे कहता है चलो हम कहीं बाहर चलते हैं मार्गेट को जोब पर जाना था इसलिए वो नहीं आ सकती थी वो कहती है कि हम कल नहीं जा सकते लेकिन यकूजा जित करता है तब मार्गेट को अपना जोब बंक करके उसके साथ जाना पड़ता है उसके कुछ student ने इन्हें देख लिया फिर ये लोग एक ट्रेंज से कहीं पर जा रहे थे यकूजा ने अपने बच्पन की फोटोज उसे दिखाई मार्गेट को ये बहुत क्यूट लगती है इसके बाद यकूजा उसे एक टेंपल के उपर एक ब्यूटिफुल सी जगा पर लेकर आया यहाँ पर वो एक दूसरे को किस करते हैं फिर यकूजा उसे बुद्धास रूम नाम के टेंपल में लेकर जाता है बहाँ पर एक साइन बना हुआ था यकूजा उससे कहता है यहाँ पर आने के बाद तुम फिर से रिवान होते हो तुमारे पास लाइप से कोई भी लेना देना नहीं रहता नीचे आने के बाद वो उससे पूँचता है तुम्हें किस तरह से फील हो रहा है मार्गरेट को ऐसा कुछ अलग फील नहीं हो रहा था यकूजा कहता है तुम्हें यह बाद में रियलाइज होगा इसके बाद मार्गरेट टेन में सो रही थी जब वो अपनी नीन से जागी तब यकूजा उसके पास अपना जैकेट छोड़ कर बहां से चला गया था जैसा कि हमने देखा मार्गरेट अपना जॉब छोड़ कर बहां से चली गई थी इस बात से उसकी बोस बहुत ज़ादा गुसा दी उन्होंने मार्गरेट का जॉप एक अलग इंस्ट्रक्टर को दे दिया उसकी बोस ने उसे फायर कर दिया था मार्गरेट कहती है मैं इससे च्छा कर सकती हूँ वेटर बन सकती हूँ उसकी बॉस उससे कहती है तुमने मुझे नहीं अपने स्टुडेंट को डिसपॉइंट किया है उसकी बॉस को ये सही नहीं लगता उसने कहा तुम्हें वेटर बनना है तो कहीं और जाकर बनो मारगरेट बहुत रोती है कुछ दिनों से यकुजा ने भी उसे कॉंटेक्ट नहीं किया एक दिन उसकी फ्रेंड उसके पास आई हुई थी वो अमेरिका पापस जा रही थी मारगरेट को ये सुनकर बहुत बुरा लगा वो कहती है कोई भी अच्छी चीज हमेशा हमेरे पास नहीं रहती सब चीज़ें कभी न कभी खतम होने वाली होती है मारगरेट फिर अपने फ्रेंड के साथ लास्ट टाइम बार में आई मारगरेट उससे पूछती है तुमने मुझे एज़ा फ्रेंड क्यों चूज किया उसकी फ्रेंड कहती है दुनिया में दू तरीके के तब उसने यकुजा को नोटिस किया यकुजा अपनी फूरी फैमली के साथ था उसने वहाँ उसकी बाइफ को भी देखा जब उसकी पूरी फैमली चली गई इसके बाद वो यकुजा का पीछा करती है यकुजा एक बिल्डिंग में इंटर हुआ लेकिन मारगरेट उससे कह हमारा सीक्रेट बन सकती हूं वो सिर्फ उसके साथ रहना चाती है वो फिर इंटिमेट हो जाते हैं मारगरेट यकुजा से आई लव यू कहती है यकुजा को यह बहुत अच्छा लगता है अब तक कि यकुजा ने जो भी किया उसका इससे बहुत पच्छतावा होता है ज़र ड्रंक हो जाती है वो सुबा तक बहां ही रही वो बहां पर बहुत रो रही थी हमने देखा ता उसके फ्रेंट की गल्फेंट थी जो उसे नोटिस करती है वो उसे ब्रेकफास्ट के लिए लेकर आती है मारगरेट उसे कहती है कभी-कभी मुझे सिर्फ अकेला रहना पसंद आता है आज रात भी वो बहुत ज़्यादा ड्रंक हो गई सेटी में एक जगा पोस्टर लगा हुआ था कुछ लड़कियां स्टेट से मिसिंग हो रही थी मार्गरेट आज भी ड्रंक थी मुवी के स्टार्टिंग में हमने जो सीन देखा था जिसमें मार्गरेट को एक स्ट्रेंजर अप्रोच करता है मार्गरेट उससे कहती है मुझे होटल लेकर चलो ये स्ट्रेंजर बहुत ही अजीब लग रहा था मार्गरेट होटल पहुँचकर उससे अपने आपको बांधने के लिए कहती है वो आदमी फिर उसे बैट से बांध देता है वो आदमी कहता कभी कभी लोग मास्क के पीछे बहुत ही गटिया होते हैं मार्गरेट को रियलाइज हुआ साइध ये रात उसकी आखरी रात हो उसे फिर से बुद्धा का टेमपल दिखा उसे लगा वो फिर से रिवान हो रही है वो आदमी उसे मारने ही वाला था अभी बहाँ पर यकूजा आ गया वो मार्गरेट को बचा लेता है लेकिन वो विलीब नहीं कर पाती कि वो एक्चुल में यकूजा है वो उससे पूछती है क्या तुम मेरा पीछा कर रहे थे यकूजा अभी भी उसकी केर करता है तो इसलिए वो हमेशा उस पर नज़र रखता है मार्गरेट कहती है तुम एक कावर्ड हो यकूजा भी ये मान लेता है क्योंकि वो मार्गरेट से सही से प्यार नहीं कर सकता मार्गरेट को अभी अभी रीबॉन एक्सपीरियन्स हुआ तो वो डिसाइड करती है वो अपनी लाइफ अच्छे से जिएगी इस बज़े से वो फिर से अमेरिका जाने वाली है जाते हुए वो यकूजा को कॉल करती है और कहती है तुम सही दे यहाँ के टेमपल में जाने के बाद मैं फिर से रीबॉन हुई हूँ तबी फ्लाइट में मारगरेट ने अपने स्टुडेंट को देखा वो फ्लाइट अटेंडेट बन चुकी है उसे बहुत प्राउड मैसूस होता है वो जो काम करती है वो कहीं न कहीं मैटर करता है मूवी के फर्स्ट सीन में उसने जो डैलोग कहा था वही डैलोग वो फिर से कहती है लेकिन एक एडिशन के साथ मुझे लगता है कोई भी हैपी एंडिंग नहीं होती लाइफ में चीजें होती रहती है जो बहुत ही मैसी है कुछ भी सेंस नहीं बना पाती उनकी लाइफ अलग अलग इवेंट को जोड़ती रहती है और एक स्टोरी बनाती है लेकिन ये सब मैटर नहीं करता अगर हम नोटिस करें तो ये सारी चीजें बहुत ब्यूटिफुल है जो भी लाइफ में होता है इसमें हम ब्यूटि ढून सकते हैं मार्गरेट अपनी लाइफ में पूरी तरह से हार चुकी थी उसे यकूजा से प्यार हुआ लेकिन उसे वो भी नहीं मिला अब उसे अपनी लाइफ चेंज करनी है उसने अपने स्टुडेंट को एज़ा अटेंडेंट देखा उसे बहुत अच्छा लगा जैसा कि बॉस ने कहा था मैंने लाइफ में बहुत सारी मिस्टेक की हैं लेकिन इन मिस्टेक से मैं कुछ सिखा सकती हूँ ये चीज आगे चल कर मार्गरेट करेगी उसकी लाइफ में जो भी चीज़े होंगी वो उनमें ब्यूटी ढून लेगी इसी के साथ मोवी एंड हो जाती है आई होप आपको एक्स्प्लेनेशन अच्छा लगा होगा अगर एक्स्प्लेनेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करतीजे और चैनल को सब्स्राइब कर लीजे मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में